ये जो फ्लूइडिटी है उसके खास दो तीन कारण बनते हैं। एक तो जो लिपिड है मेम्ब्रेन में, उसमें लिपिड मॉलिक्यूल्स के बीच में कोवैलेंट बॉन्डिंग नहीं है। कोवैलेंट बॉन्डिंग नहीं है तो ये स्टैटिक स्ट्रक्चर नहीं बनता है, स्थिर स्ट्रक्चर नहीं बनता है, बल्कि क्या होता है उसमें मूवमेंट होता रहता है और डायनेमिक स्ट्रक्चर बना रहता है, उसमें डायनेमिज्म रहता है, मोशन रहता है, वो एक जगह स्थिर नहीं रहता है, स्थिर नहीं रहता। ये एक, एक कारण हो गया। दूसरा कारण है कि जो लिपिड है या जो फैट है उसके कंपोजिशन में कैसी फैटी एसिड्स हैं, सैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं या अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं। यदि सैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं तो उसमें डबल बॉन्ड नहीं बनेंगे, डबल बॉन्ड नहीं बनेंगे तो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर पर वो जो लिपिड है या वो जो फैट है वो सॉलिड रहेगी। और अगर यदि अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं तो one or more double bonds बनेंगे, कार्बन कार्बन के बीच में एक या एक से अधिक जगह डबल बॉन्ड्स बनेंगे, और जो कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड एक जगह या एक आध जगह और ज़्यादा जो बनेंगे, वन आर मोर प्लेसेस पर जो डबल बॉन्ड्स बनेंगे वो हाइड्रोकार्बन चेन में किंक प्रोड्यूस कर देंगे। थोड़ा सा ऐंठन, और धागा जा रहा है उसमें ऐंठन हो गई, ऐंठ के थोड़ा सा दूरी हो गई, प्लेन लाइन से हट गया, तो उस किंक की वजह से मेम्ब्रेन में जो लिपिड की क्लोज पैकिंग होती है वो नहीं होने पाएगी। तो ये सैचुरेशन और अनसैचुरेशन का ये फ्लूइडिटी के ऊपर इफेक्ट होता है। एक जो तीसरा कारण होता है वो कोलेस्ट्रॉल होता है। कोलेस्ट्रॉल जो कि एक स्टेरॉल है, या मैंने एक कोलेस्ट्रॉल मॉलिक्यूल शो कर दिया है, और ये लेस एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल है। ये जनरल लिपिड मॉलिक्यूल से थोड़ा छोटा होता है और इसमें जो रिंग्स होती हैं वो थोड़ा कॉम्पैक्ट होती हैं और वो हाइड्रोकार्बन चेन को आपस में पास नहीं आने देती हैं। ये कोलेस्ट्रॉल का हाइड्रोक्सिल ग्रुप है जो कि पोलर एंड की तरफ रहेगा, फॉस्फेट ग्रुप की तरफ रहेगा, और ये जो है जो रिंग्स हैं इसमें स्टेरॉल्स की रिंग्स हैं वो जो है हाइड्रोकार्बन चेन के साथ रहेंगी। ये मॉलिक्यूल थोड़ा सा छोटा होता है, तो ये जो इनकी रिंग्स हैं इसमें स्ट्रक्चर में, वो हाइड्रोकार्बन चेन के क्लोज पैकिंग को डिस्टर्ब करते हैं, क्लोजली पैक नहीं होने देते हैं, उनको थोड़ा दूर दूर हटाए रखता है। तो कोलेस्ट्रॉल की बड़ी अहमियत है।
मेम्ब्रेन में। कोलेस्ट्रॉल जो है, जो एनिमल्स ठंडे प्रदेशों में रहते हैं, ठंडी जगहों में रहते हैं, उनमें भी बहुत हेल्पफुल होता है। और ठंडी जगहों के एनिमल्स के plasma membrane को उनकी जो लिपिड्स होती हैं उनको सॉलिडिफाई होने से ये बचाता है। उनकी क्लोज पैकिंग, डेंस पैकिंग को वो डिस्टर्ब कर देता है, वो पास पास नहीं आने देता, लिपिड मॉलिक्यूल्स को थोड़ा दूरी पैदा कर देता है। तो मेम्ब्रेन जो है सॉलिडिफाई नहीं होने पाती हैं, और जब सॉलिडिफाई नहीं होंगी तो ब्रेक होने से बच जाएंगी। तो वो एनिमल्स अपना जीवन यापन ठीक से करते हैं वहाँ पर। कुछ बैक्टीरिया जो कि ठंडी जगहों पर रहते हैं, उनके plasma membrane में एक ख़ास तौर की एंजाइम पाई जाती है जिसको कहते हैं fatty acid desaturases in some bacteria. ये क्या करता है? ये plasma membrane में डबल बॉन्ड फॉर्मेशन को इंड्यूस करता है। एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि ये जो लिपिड के मॉलिक्यूल्स होते हैं अपनी लीफलेट में, ये बाई मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है मेम्ब्रेन का, ये लिपिड की एक लीफलेट है, ये लिपिड की दूसरी लीफलेट है, इसी दोनों लीफलेट्स को मिला के बाई मॉलिक्यूलर कहते हैं। तो इसमें जो लिपिड के मॉलिक्यूल्स हैं वो वॉक करते हैं अपनी अपनी प्लेन में, चहलकदमी करते हैं, और प्रोटीन मॉलिक्यूल्स भी जो इसमें इंटरकैलेटेड होते हैं वो भी मूव करते रहते हैं। दो, दोनों मॉलिक्यूल्स अपनी जगह पर फिक्स नहीं होते। अगर ये मॉलिक्यूल्स अपने इस तरह से एक्सिस पर रोटेट करते हैं तो इसको रोटेशनल मूवमेंट कहेंगे, और अपनी ही प्लेन में एक जगह से दूसरे जगह ऐसे सीधे लाइन में जाते हैं तो इसको लेटरल मूवमेंट कहते हैं। लेकिन कभी भी इस लीफलेट का लिपिड मॉलिक्यूल दूसरी वाली आउटर का इनर वाली लीफलेट में जंप नहीं करते, फ्लिप फ्लॉप नहीं होता है। बड़े रेयर केसेस में कभी ऐसा हो सकता है, क्योंकि ये पोलर ग्रुप है और इधर नॉन पोलर है, ये हाइड्रोकार्बन चेन जो कि नॉन पोलर है, तो ये जल्दी इसके थ्रू पास नहीं इसको होने देती है। इसलिए रोटेशनल मूवमेंट हो सकता है या लेटरल मूवमेंट हो सकता है, लेकिन ट्रांसवर्स मूवमेंट शायद ही कभी हो, ऐसा नहीं होने पाता है। और दूसरी बात जो है वो ये है कि ये जो पास-पास के लिपिड मॉलिक्यूल्स हैं, करीब एक सेकेंड में 10 मिलियन टाइम्स अपने प्लेसेस को वो चेंज करते रहते हैं आपस में, 10 मिलियन टाइम्स। अब पूरे सेल की मेम्ब्रेन को वो वांडर कर जाएंगे विद इन फ्यू मिनट्स। तो इनकी, इनके मूवमेंट इतने फास्ट होते हैं या स्टैटिक नहीं पड़े रहते हैं।